वाराणसी कोर्ट ने मुस्लिम पक्ष की आपत्ति खारिज की। ज्ञानवापीमें पूजा के हकपरसुनवाई होगी। वाराणसी संवाददाता। ज्ञानवापीपरिसर में शिवलिंग की पूजा की अनुमति समेत तीन मांगों से जुड़े हिंदू पक्ष के वाद को वाराणसी की सिविल जज सीनियर डिवीजन फास्ट ट्रैक अदालत ने सुनवाई योग्य माना है। इसी के साथ कोर्ट ने गुरुवार को वाद की पोषणीयता मेरिट पर सवाल उठाने वाली मुस्लिम पक्ष की अर्जी खारिज कर दी। सुनवाई के बिंदु तय होंगे। जिला शासकीय अधिवक्ता सिविल महेंद्र पांडेय ने बताया कि अब वाद बिंदु पर प्रतिवादी को जवाबदेही दाखिल करनी होगी। दो दिसंबर को सुनवाई के बिंदु तय होंगे। इससे पहले अदालत ने पंद्रह अक्टूबर को दोनों पक्षों की बहस पूरी होने के बाद आदेश के लिए सत्ताईस अक्टूबर की तारीख तय की थी, लेकिन कई तिथियों के बाद गुरुवार को अदालत ने आदेश जारी किया। मामले में विश्व वैदिक सनातन संघ की कार्यकारी अध्यक्ष किरण सिंह ने वाद दायर किया था। उन्होंने ज्ञानवापीपरिसर के सर्वे के दौरान शिवलिंग जैसी आकृति की पूजा की अनुमति, ज्ञानवापीपरिसर सौंपने और परिसर में मुस्लिमों के प्रवेश पर रोक लगाने की मांग की है। तब अंजुमन इंतजामिया मसाजिद ने केस की मेरिट पर सवाल उठाया था। सर्वे में मिली थी आकृति। सिविल जज सीनियर डिवीजन के आदेश पर मई में ज्ञानवापी श्रृंगार गौरी परिसर के कोर्ट कमीशन सर्वे में ज्ञानवापी मस्जिद के वजूखाने से एक आकृति मिली थी। अक्टूबर को पूरी हो पंद्रह मई आयले मथने पक्षों की बहस वादी की इन तीन मांगों पर दोनों पक्ष दलील रखेंगे। पूजा पाठ की अनुमति राइट टू प्रॉपर्टी के तहत देवता को अपनी प्रॉपर्टी पाने का मौलिक अधिकार है। स्वीकृति से मालिकाना हक हासिल नहीं होता है। बताना होगा कि संपत्ति कहां से और कैसे मिली। सुप्रीम कोर्ट के छह फैसले और संविधान का हवाला भी दिया गया। दिसंबर को कोर्ट ने अगली सुनवाई की तारीख तय की। प्रवेश वर्जित करना तीन परिसर हिंदुओं को सौंपना मुस्लिम पक्ष की दलील। अंजुमन इंतजामिया ने वाद की विचारणीयता पर सवाल उठाए थे। कहा था कि यह मामला उपासना स्थल अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे के तहत आता है, लिहाजा इस पर सुनवाई न की जाए। वाद किस बात पर आधारित है, इसका कोई पेपर दाखिल नहीं किया गया है। अदालत ने ये कहते हुए मुस्लिम पक्ष की आपत्ति खारिज कर दी कि इस मामले में पूजा स्थल अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे लागू नहीं होता है, ऐसे में यह वाद सुनवाई योग्य है। शून्य पाँच प्रतिवादी हैं यूपी अंजुमन इंतेजामिया, विश्वनाथ मंदिर ट्रस्ट कथित शिवलिंग की पूजा पाठ, रागभोग और आरती की अनुमति मांगने की अर्जी पर शुक्रवार को सिविल जज सीनियर डिवीजन कुमुदलता त्रिपाठी की अदालत में सुनवाई होगी। हिंदू पक्ष का दावा है कि वह शिवलिंग है, यह विश्वेश्वर का विग्रह है, जबकि मुस्लिम पक्ष ने उसे फव्वारा बताते हुए कहा था कि मुगलकालीन इमारतों में इनका मिलना आम बात है। उधर।